सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले सभी यूट्यूब अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।
कक्षा दसवीं में आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली 1.2 का प्रश्न क्रमांक 1 करेंगे, जिसमें दिया गया है निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। ये हमें कुछ संख्याएँ दी हुई हैं। पहली है 140, दूसरी 156, तीसरी संख्या है 3825, चौथी संख्या है 5005 और पांचवी संख्या है 7429। इन्हें हमें इनके अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त करना है। तो आइए सबसे पहला क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन है 140। तो इसके लिए हमें 140 के अभाज्य गुणनखंडों को निकालने के लिए गुणनखंड विधि का इस्तेमाल करना होगा। गुणनखंड विधि को आप साइड में कर सकते हैं या रफ में भी कर सकते हैं। तो 140, अगर इकाई अंक 0 है तो आपको 2 से भाग दे देना है, सबसे छोटी संख्या 2 से भाग देना है। और यदि 2 से भाग नहीं जा रहा है तो फिर आपको 3 से देना है, 3 से नहीं जा रहा तो 5 से। इसी तरीके से आपको क्रम बढ़ाते जाना है। तो यहाँ 0 है तो मैं 2 से भाग दूंगा, दो सत्ते चौदह और 0 ज्यों का त्यों। फिर लास्ट में 0 है इसलिए फिर से 2 से चला जाएगा, तो दो तीन छः बचा एक हो गए 10, तो यहाँ पर दो पंचे दस। फिर यहाँ लास्ट में 5 है इसलिए 5 से चला जाएगा, पौने सात पैंतीस और फिर सात एकम सात। तो 140 के अभाज्य गुणनखंड हमें मिलेंगे। तो हम यहाँ पर लिखेंगे 140 बराबर दो गुणित दो गुणित पाँच गुणित सात, दो गुणित दो गुणित पाँच गुणित सात। तो ये 140 के अभाज्य गुणनखंड है। अब आप इसको और अच्छे से लिख सकते हैं, दो गुणित दो दो बार है तो आप इसको लिख सकते हो दो पावर दो गुणित पाँच गुणित सात। तो इस तरीके से आप 140 के अभाज्य गुणनखंड निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 156। तो इसके लिए भी हमें पहले जैसा ही करना है, हम गुणनखंड विधि से इसके गुणनखंड निकाल लेंगे। तो यहाँ पर 156 लिख देते हैं और यहाँ सम संख्या है इसलिए दो से भाग चला जाएगा। दो सत्ते चौदह बचा एक, दो अट्ठे सोलह। फिर से सम संख्या है तो फिर दो से भाग जाएगा। दो तीन छः बचा एक, दो इनाम अठारह। फिर यहाँ तेरह तीन उनतालीस होता है, या पहले आप तीन से भी दे दें, तीन एकम तीन, तीन तिरका नौ, फिर तेरह से तेरह का ही जाता है तो तेरह एकम तेरह। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एक सौ छप्पन के जो गुणनखंड निकले हैं वो निकले हैं दो गुणित दो गुणित तीन गुणित तेरह, दो गुणित दो गुणित तीन गुणित तेरह। अब यहाँ पर आप इसको दो पावर दो भी लिख सकते हैं क्योंकि ये दो बार लिखा है, गुणित तीन गुणित तेरह। तो इस तरीके से आप इसके निकाल सकते हैं अभाज्य गुणनखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। इसके बाद तीन हज़ार आठ सौ पच्चीस, तो इसके हमें अभाज्य गुणनखंड निकालना है सबसे पहले। तो हम यहाँ पर तीन हज़ार आठ सौ पच्चीस लिख लेते हैं। इसमें हमें पाँच है इकाई अंक, तो आप पाँच से और तीन से दोनों से ट्राई कर सकते हैं। पहले मैं तीन से ट्राई करूँगा। तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, बच जाते हैं दो, तीसरा इक्कीस, फिर बच जाएगा एक, ती पाँचे पंद्रह। फिर यहाँ हम तीन से ट्राई कर लेंगे, ती चौके बारह, तीन दूनी छः, ती पाँचे पंद्रह, यहाँ भाग चला जाता है। फिर यहाँ पाँच है, अब हम पाँच से ट्राई कर लेते हैं। पाँच अट्ठे चालीस बचा दो, पचम पच्चीस। फिर यहाँ से पाँच से हम देंगे, पाँच एकम पाँच, पौने सात पैंतीस। फिर यहाँ सत्रह में सत्रह का ही जाता है। तो यहाँ हमने तीन हज़ार आठ सौ पच्चीस के अभाज्य गुणनखंड निकाले हैं तीन गुणित तीन गुणित पाँच गुणित पाँच गुणित सत्रह। तो इसको हम दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं, तीन पावर दो गुणित पाँच पावर दो गुणित सत्रह। ये बहुत ही सिंपल है क्योंकि हम लोगों ने पिछली कक्षाओं में गुणनखंड विधि की हुई है, तो इनको हल करना कोई मुश्किल काम नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, पाँच हज़ार पाँच नेक्स्ट क्वेश्चन में। अब इसको हमें हल करना है, तो पाँच हज़ार पाँच के हम लोग अभाज्य गुणनखंड निकालने के लिए गुणनखंड विधि का इस्तेमाल कर रहे हैं। पाँच हज़ार पाँच लिखते हैं यहाँ पर, इकाई अंक में पाँच है इसलिए हम पाँच से डिवाइड करेंगे, तो पाँच एकम पाँच, डबल जीरो जो कहते हैं, फिर पाँच एकम पाँच। फिर यहाँ आ जाता है एक हज़ार एक, तो इसमें सात से भाग जाता है, आपको ध्यान रखना है। तो सात एकम सात, यहाँ पर बचे तीन, तो हो जाएंगे तीस, सच्चों के अट्ठाईस और सात तिया इक्कीस।
इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो ये ग्यारह से जाता है इसमें, तो ग्यारह एकम ग्यारह और ग्यारह तिया तैंतीस। इसके बाद यहाँ जाएगा तेरह से, तेरह एकम तेरह। तो ये पाँच हज़ार पाँच के अभाज्य गुणनखंड को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, पाँच गुणित सात गुणित ग्यारह गुणित तेरह। तो इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सात हज़ार चार सौ उनतीस, इसको भी हमें सॉल्व करना है। तो इसके लिए हम सात हज़ार चार सौ उनतीस के अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे गुणनखंड विधि से। सात हज़ार चार सौ उनतीस में हम सबसे पहले यहाँ जो ये एक ऐसी संख्या है कि इसमें सत्रह से भाग जाता है, तो यहाँ से ट्राई करते हैं। सत्रह चौके अड़सठ, सत्रह तिया इक्यावन और सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस। तो ये सत्रह बार चला जाएगा, आप भाग दे के देख सकते हैं। इसके बाद ये चार सौ सैंतीस है, इसमें उन्नीस से भाग जाता है। कुछ संख्याएं ऐसी हैं जो आपको ध्यान ही रखना पड़ेगा। यहाँ आएगा तेईस और फिर यहाँ से तेईस एकम तेईस। तो इस तरीके से हमें इस संख्या का ध्यान रखना है कि सत्रह, उन्नीस, तेईस इन तीनों से भाग जाएगा। एग्ज़ाम में अगर ये क्वेश्चन आता है तो आप समय ख़राब ना करते हुए इसको थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे कि ये संख्या ऐसी है जिसमें ये तीन संख्याएं जो हैं अलग-अलग इससे भाग जाता है। तो सात हज़ार चार सौ उनतीस जो है इसके जो गुणनखंड आएंगे वो आएंगे सत्रह गुणित उन्नीस गुणित तेईस, इस तरीके से इसके गुणनखंड आ जाएंगे। तो, तो प्रश्नावली 1.2 का प्रश्न क्रमांक एक यहाँ पर समाप्त होता है।